हेलो दोस्तों, वेलकम तो सीरेटी सलूइशन यूटूब चैनल हैकर रैंक एक ऐसा प्लैटफॉर्म दोस्तों जिसका यूज कई सारे स्टूइंट अपने कोडिंग स्किल को इंप्रूव करने के लिए करते हैं और अगर आप फर्स्ट रियर के स्टूइट हैं या फिर आप फाइनल के स्टूइट हैं या फिर आप फ्रेशर्स हैं तो आप इसमें एप्लाई कर सकते हैं काफी अच्छा आपको यहाँ पे package भी offer होता है और growth भी यहाँ पे काफी अच्छी होती है किस तरीके से दोस्तों आपको इसमें apply करना होगा और सारी detail के बारे में वीडियो में आगे हम बात करेंगे और जैसा कि दोस्तों officially इनके career page पे लिखा हुआ है कि आपको अगर इसमें apply करना है तो LinkedIn का use नहीं करना है तो कैसे आपको apply करना होगा यह सारी चीजे हम वीडियो में आगे जानेंगे वीडियो कर आपको पसंद आगी जरूर से like करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी share करिएगा और college group में भी जरूर से share करिएगा तो जैसा कि दोस्तों आप में से बहुत सारे लोगों के messages थे कि आप full stack development पे अपना आगे का career बनाना चाह रहे थे और आप इसमें placement भी पाना चाह रहे थे तो दोस्तों मैंने आपको कुछ दिनों पहले Odin School के तरब से launch किये गए 6 month के full stack good cam के बारे में बताया था जिसमें registration दोस्तों अभी भी open है और अगर आप अभी apply करते हैं दोस्तों application form को feel करते हैं तो आप यहां पे scholarship टेस्ट देके 20,000 का 20,000 का discount भी पास सकते हैं सबसे ची बात यह है दोस्तों कि इस course में आपको starting से लेके industry label तक की training दी जा रही है project भी बनवाय जा रहा है और Odin School की तरब से 100% आपको placement assistant भी दी जा रही है जिसके बाद आप Google, Ola, Amazon जैसी company में placement भी लगा सकते हैं दोस्तों अगर आप इसमें अगर apply करना चाह रहे हैं link आपको description पे मिलेगा आप आएंगे Odin School की इस platform पे apply का आपको button मिलेगा और मैं आपको बता दू दोस्तों कि अगर आप technical field से अपनी पढ़ाई कर रहे हैं तो आप इसमें apply कर सकते हैं या फिर दोस्तों आपनी technical field से अपनी पढ़ाई complete कर ली है और अब आप सोच रहे हैं कि आप suppose अभी ऐसे job कर रहे हैं जहाँ पे आपका non-tech का work है और आप अपने आगी का career tech field पे लाना चाते हैं तो आप लोगों के लिए दोस्तों specially इस course को design किया गया है अगर आप technical field में आगे अपना career बनाना चाह रहे हैं इस course को करके आप placement भी पासकते हैं और अपनी दोस्तों जो आगी की career है उसको technical field में आगे develop कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पे अगर आप apply करना चाहते हैं तो link description पे मैंने आपको दिया हुआ है इसके बाद यह form आएगा जहाँ पे आपको बेसिक डीटेल डालना है और इसके बाद दोस्तों आपको एक test देना है जिसके बाद आपको 20,000 का scholarship यहाँ पे मिल सकता है डीटेल में जानने के लिए और रेडी मैंने वीडियो बनाया है दोस्तों जिसका link आपको description पे मिल जाएगा और अगर आप आगे career full stack development बनाने का सोच रहे है तो one of the best course है जिसमें आप भी apply कर सकते है सारे links आपको description पे दिये है चले दोस्तों अब आपको मैं बता रहे है यहाँ पे start करता हूँ hacker rank की तरफ से जो update हमें देखने के लिए मिल रहा है कैसे आपको इसमें apply करना होगा दोस्तों यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते है कि hacker rank की official career page पे SG summer internship 2022 का notification आज चुका है और जैसा कि मैं आपको पहले यहाँ पे दिखा दू दोस्तों एक चीज़ जो यहाँ पे साफ साफ लिखी है कि आपको apply करने के LinkedIn का option यूज रही करना है आपको इनके official career page से ही apply करना होगा दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं कि यह internship कितने month की होने वाली है तो 6 month की internship होगी और एक चीज़ यहाँ पे काफी clear किया गया है आप इसमें तभी apply करिएगा जब आप 6 month full time इस internship को करने के लिए ready है अगर आप अपनी college से permission ले सकते हैं कि हाँ आप यहाँ पे internship कर सकते हैं कोई भी foundation उनके तरफ से नहीं होगा college की तरफ से नहीं होगा तो आप इसमें no doubt apply कर पाएगे जूलाई से लेके December तक के internship चलेगी जिसमें दोस्तों आपको काफी अच्छा staff fund भी offer किया जाएगा और आपके फूरी यह chances तोओगी कि आपको full time job opportunity भी इसी company पे मिल जाए जैसा कि इन्होंने बताया दोस्तों कि apply अगर आप इसमें करना चाहते हैं तो link आपको description पर मैंने अलड़ी बता दिया available है और इसके बात यहां पर इन्होंने बताया दोस्तों कि इस internship में आपको mentorship भी provide होगी मतलब आपको एक proper mentor मिलेगा जो आपको guide करेगा कि आपको क्या चीज़े करनी है और किस तरीके से आपको करनी है बिसिकली दोस्तों यहां पर बोला गया है कि आपको जो coding skill है वो अच्छा होना चाहिए अगर आप coding data structure में अच्छा है तो आप यहां पर select होने के काफी ज़्यादा chances है और जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं उसे अगर आप अपने resume पर लगाते हैं तो proper दोस्तों वहां पर आपको आगे दूसरे internship के job बिलने पर मदद होते हैं apply करने का link description पर available है दोस्तों इसके लिए आपके पास एक resume भी होना चाहिए और resume को आपको काफी अच्छे से बनाना है यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है आपको अपने skill set को highlight करना काफी ज़्यादा ज़रूरी है इसके अलाबा अगर आपने कोई project बनाया हुआ है तो यहाँ पर बताया गया है तो कौन से year वाले apply कर सकते है साफ साफ लिखा है कोई भी apply कर सकता है जिसके पास right skill set होगी मतलब basic coding का knowledge होगा कोई भी यहाँ पर criteria नहीं है कि कौन से degree के आप हो कौन से year पर आप हो यह सब यहाँ पर कोई बीचीज यहाँ पर mention नहीं की गई यह apply करने के लिए आपको यहाँ पर यह डीटेल जिसमें आपको अपना नाम first name last name email id mobile number resume upload करना है और यहाँ पर आपने जो भी अपने github में अगर कुछ बना के upload किया है तो github का URL पेस्ट करना है और submit application पर क्लिक कर देना है इसके बाद अगर आप shortlist होते हो जिया तो अगर आप shortlist होगे तब ही आपको आगे का notification इनके तरब से फेज़ा जाएगा और आगे के exam को clear करने के बाद ही आपको यहाँ पर internship मिल जाएगी और इसका result दोस्तों आने वाले एक मन से दो मन पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा क्योंकि जुलाई में यह internship स्टार्ट होने वाली है I hope आपको वीडियो परसंद आयो होगी जरूर लाइक करिएगा दोस्तों के साथ भी से शेयर करिएगा Thank you